नमस्कार दोस्तों गुड इविनिंग हमारी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आप देख रहे हैं चाइनीज मोटर रिवाइंडिंग का दूसरा पार्ट जहां दोस्तों यह 2880 में हम इसकी रिवाइंडिंग कर रहे हैं इस मोटर की सवाइंच स्टेटर वाल हली मोटर है दो इंच इसका इंडायर है चुक्त है दोस्तो और यह मोटर जो है वो चायना की है और चाइनीज है कई सारे पंकों में कोलर में और टैबल फैन में इसका यूज किया जाता है ठिक है दोस्तों तो यहां पर हैं में starting coil यहां पर install करेंगे दोस्तों जो starting coil है यह pitch रहेगी starting की एक से आट एक से दस एक से बारा जै दोस्तों starting की total दो coil है एक कोईल तीन बार मोड के डाले जाएगी और जो coil है starting की वो है 32 इंच की जिया दोस्तों running के हमारी 33 इंच की थी तो starting की 32 इंच की है एक इंच कम कर दिया है उने जिया दोस्तो और रुनिंग में ट्रन 300 थे और starting की क्वाइल के अंदर ट्रन है 250 यानिकी 2500 जियां दोस्तो और गेज से में रखना है आपको 35 नमबर ठीक है आप 34 से भी रिवाइड कर सकते हो अगर आपके पास 35 नहीं है तो ठीक है जिया तो दोस्तों यह जो पंक्खा है बहुत ही तेजी से चलता है हाइज स्पीड पे चलता है इससीय रिवायर्पियम पे तो काफ़ी अच्छा पावर लेता है क्योंकि इसका स्टेटर सायज और रौटर भी इसका अच्छा है तो कैसारे पंकों में टेबल स्फैन में कूलर में यह मोटर आपको देखने को बिल सकते हैं या फिर अगर ये मोटर ना हो चोई और मोटर हो इस तरह के इस TATOR वाली इसी तरह के स्टेटर वाली जिसका इनर डियर दो इज हो 24 सलाट हो और 10 स्टेटर साइज हो तो आप ये डेटा आराम से लगा सकते हैं अगर आपको 28 स्वस्jazheim में रिवाइंड करना है तो जिल्ए 2880 में चार पॉल पे इसको रिवाइट कर सकते हूं 1440 में भी कर सकते हूं उस पर हम एक अलग वीडियो अप्लोड करेंगे जिया तो दोस्तों यह 2800C आर्पियो में चलने वाली हाइश्पीड मोटर है और ताकत अच्छा लगा देती है करेंट भी बहुत कम लेती है ठीक है तो यहां पर पिछ रहेगी एक से आर्ट एक से दस एक से बारा एक कोईल को तीन बार मोड के यहां पर डाला जाता है अगर आप लोगों ने इस मोटर रिवांडिंग का पहला पार्ट नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रेप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा पहले पार्ट का जी हां और पहला पार्ट आप देख सकते हैं ठीक है तो उसमें हमने बताया कि रनिंग कोईल कैसे इंस्ट्र दोस्तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट भी है ठीक है कि आप जिस चैनल पे वीडियो को देख रहे हैं ठीक है अगर आप हाइटेक टेकनिकल पे देख रहे हैं दोनों चैनल पे ये वीडियो अपलोड है राव जी एडवाइस पे और हाइटेक टेकनिकल एक्सपर्ट रा चैनल को अगर अब तक आपने दोनों में से किसी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो फ्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेजी दोनों को ताकि आपके लिए कापी सारी वीडियो आपको मिल सके, अच्छी अच्छी आपको ठीक है, तो ये चीज आपको करना है, की नौटिपीकेशन जंसे फायदा यह होता है हम जो भी वीडियो अप्लोल करते हैं वह को नौटिपीकेशन दूआरा मेल जाता है एला फिर आप डॉटिपीकेशन पर तक क्लिक करके है या अपने यूटुब में जाकर हमारी सभी वीडियो देख सकते हैं तो इस वीडियो को ध्यान पूरक लाश तक आपको देखना है हम स्टार्टिंग को आइल इंस्टोल कैसे करते हैं कनेक्शन कैसे होते हैं इसके और कैसे इसको धागा मारना है वो सारी चीज़े आपको दिखाएंगी ठीक है तो यहाँ पे हम पहली कोईल डाल रहे हैं जियां दोस्तो स्टार्टिंग की पहली कोईल है अब इसमें हम बची हुई अंतीम कोईल डालेंगे सेकिंड कोईल इसकी डालेंगे स्टार्टिंग की और पिछ सेम रहेगा रणिंग और स्टार्टिंग दोनों का एक से आठ एक से दस एक से बारा और सभी स्लोट में सिंगल कोईल डालेंगी कोईल के सिंगल सिरे डालेंगे टेबल किसी में नहीं डालेंगे जी हाँ, अठाइस स्य रिवाइंडिंग का ये फायदा होता है, तो कौाइल आपको कम बनानी पड़ती है, आसानी से रिवाइंडिंग भी हो जाती है, 1440 में आठ कौाइल आपको इंस्टोल करने होती है, जी हाँ, और आपको एक चीज बता देता हूं, कि आप जितना टाइट मोटर को बांधेंगे, पंके की मोटर को, कूलर की मोटर को, जितना ज़्यादा आपको थोड़ी छोटी रखेंगे, ज्यादा लूज आपको नहीं छोड़नी, उतनी ही स्पीड अच्छी मिलेगी, और आपके जो तार हैं, उसकी बचत होगी, ये चीज़ा आप धान कर लीजिए, अगर आप ऐलिमूनियम से बांध रहे हो, तो अगर आप कॉयल को लंबा बना देते हो, थोड़ा, एक इंच, या एक इंच से जादा, आधा इंच, तो आपकी मोटर की स्पीड थोड़ी कम हो जाती है, ये ठीक है, अगर छोटा कॉयल आप बना लेते हो, तो रनिंग तो डल जाता है, लेकिन स्टार्टिंग डलने में बहुत ज़्यादा आपत होती है, अपका टाइम बरबाद होता है, और कई बात तो आपको दोबारा से कॉयल बनानी पड़ती है, आपका तार भी ख्राब जाता है, जियां दोस्तों, और कोपर रिवाइंड आप कर रहे हो, कॉयल आप बड़ी बना देते हो, तो आपका नुकसान होता है, क्योंकि उसमें कोपर जादा लगता है, फिर कॉयल लंबी होने की वज़े से, ठीक है, और ये चीज़े आपको जहां रखनी चाहिए, कई भाई स सोचते हैं, कि मोटा तार लगा देंगे, तो मोटर जादा ताकतवार हो जाएगी, और जादा ट्रन कर देंगे, तो मोटर जादा तेज चलेगी, तो कई सारी मिट्स हैं, जिस पे हम एक वीडियो भी बनाएंगी, तो ऐसा होता नहीं है, दोस्तों, मोटर के अंदर आपको परफेक्ट तार रखने होते हैं, अगर आप ट्रन को बढ़ा देते हैं, यह समझ कर कि ज़्यादा ट्रन करेंगे, तो मोटर तेज चलेगा या मोटर जलेगा नहीं, यह सोचकर आप अगर ट्रन को बढ़ा देते हैं, डेटा से बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं, ठीक ह आपने 1440 आपके राउंड नहीं बने वोल्टेज पुरा मिल रहा है लेकिन कैपेस्टर लगाने पे भी वो नहीं बने तो आपकी मोटर बहुती जल्दी जल जाएगी जियां दोस्तों राउंड होना, complete round मिलना चाहिए अगर complete round आपको मिल जाते हैं मोटर के तो आपकी मोटर नहीं जलती है यह चीज़ा आप ठान रखे हैहाँ अगर आपके पास वोल्टेज कम आती हैं वोल्टेज बहुत कम आती हैं तो आप अपने मोटर के जो डेटा के हिसाब से ट्रन को कम कर दीजिए आपकी मोटर सही स्पीड पर चलेगी लेकिन वोल्टेज जादा देने पर फिर वो जल भी जाएगी ये चिजाब धान रखिए अ अगर हाँ आपकी वोल्टेज 230 से जादा आती हैं एक्स्टा ही आती है तो आप डेटा के हिसाब से जो आपका डेटा है आप उसमें 20-30 ट्रन आप बढ़ा भी सकते हैं फिर आप मोटर को आपको देखना होता है कि मोटर किस तरह की है ठीक है अगर समर्शिबल मोटर है तो आपको दो ट्रन बढ़ाने या घटाने होते हैं चक्की मोटर है तो आपको लगबग 7-8 ट्रन या 10 ट्रन तक बढ़ाने घटाने होते हैं ठीक है यह जो पंखी की मोटर होती है इसमें 50-70 ट्रन घटा भी सकते बढ़ा भी सकते हैं वो देखा जाता है कि मोटर किस चीज की ह छे हैंदोस्तो. कौन सी Motor है? कौन सी Within ? ये सब चीजे देखके ये क्या जाता है? इस Motor के अंदर चार तार रनिंग के निकलेंगे. चार starting के निकलेंगे. फिर उनको एक ग्धारों को हम एक से तेन में जोड़तेंगे. ठीक है? starting के भी और running के भी चार तार हमारे निकल जाएंगे बाहर दो running के दो starting के अची है दोस्तों जैसे फराटा रिवाइंड करते हैं यह same process है बस motor अलग है data अलग है यह फर्क है तो आप से मैं कुछ कहना चाहूंगा कि देखिए आप यह जो data मैंने आपको बताया इस motor के अंदर अगर other motor में लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं लेकिन आपको देखना यह है कि motor का stator size जो है ऐसा ही होना चाहिए लगबग same होना चाहिए ठीक है stator size मोटा हो या थोड़ा पतला हो तो उस पे आपको coil size आप निकाल लेना कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन inner dyer और outer dyer यह rotor का फर्क हुआ तो आपको data change करना पड़ सकता है तो अगर आपके पास same stator की motor आती है इस तरह की कोई भी motor आती है किसी भी ब्रान की तो यह data लगा के उसे rewind कर सकते हो ठीक है दोस्तो तो यहाँ पर हम इसमें कागच speech में लगा देते हैं ठीक है दोनों side आपको कागच लगा देते हैं लेकिन एक चीज भी देखी के कागच लगाने से winding थोड़ी गुच्डू सी हो जाती है ठीक है कागच लगाना थोड़ा कठीन होता है लेकिन आपके पास जो tape आती है वो tape लगा दे बहुत अच्छा रहता है लेकिन कागच tape से ज़्यादा मजबूत होता है यह चीज भी देखी गई है एक अच्छी finishing करना चाहते हैं तो आप tape ही लगाएं कागच नए लगाएं ठीक है कागच लगाने से थोड़ी सी shape इसकी बिगड जाती है जी हैं दोस्तो आप देखी connection करते हैं तो running की चार तार है हमारे पास तो पहले तारों को double आप कर ले double का मतलब खायदा यह होगा कि तार आपके चल्दी से तूटेंगे नहीं strong हो जाएंगे ठीक है जी है दोस्तो और जोड़ भी आपके मजबूत होंगे ठीक है जैसा कि मैंने किया है एक तार को double कर लिया है चार तार running की चार starting की हैं सभी को मार्चिस से छील लेते हैं ठीक है मैंने इस motor में aluminium का use किया है तो अगर आप aluminium से rewind करना चाहते हैं तो rewind कर सकते हैं copper से rewind कर सकते हैं same data रहेगा कोई बदलाव आपको नहीं करना है अगर trend पे बदलाव करना चाहते हैं तो कर सकते हैं उपर नीचे कम नहीं करना है बढ़ा देना है 10-20 लेकिन कम नहीं करना है ये चीज़ आपको धान रखनी है अब देखिए हम running में connection कर रहे हैं सबसे पहले running की coil का एक तार ले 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 और उस पे एक तार लगा दे वायर लगा दे फिर उस कोईल का connection अगली कोईल के एक से तीन में कर दे ठीक हैं और फिर बचा हुआ running का तार जो है उस पे भी एक तार आप लगा दें तो यह हमने बीच में जोड वो बना दिया connection कर दिया running का एक कोईल से दूसरी में एक से तीन में अब running में हमने दो तार लगाए हैं सबसे पहला तार हमने लाल लगाया है red तार और एक blue तार हमने लगाया है जो की running का है last का है अब हमारे पास starting के चार तार बचते हैं जिनको हमें दो तार में convert करना है बीच में connection देखे तो running की किसी भी कोईल के एक तार में आप एक black तार लगा दें और उस कोईल के बचे वे दूसरे तार को आप starting की दूसरी कोईल में connection देदे एक से तीन में ठीक है और जो तार बचता है उस पे भी आप black तार लगा दें तो तार का color कोई भी आप लगा सकते हैं उससे कुछ पर्क नहीं पड़ता है लेकिन आपको धान रहना चाहिए कि मैंने starting में क्या लगाया running में क्या लगाया है ठीक है अब चलिए इस पे धागा हम मार देते हैं तो थोड़ी सफाई से इस पे धागा मार ना होता है ईक चीज और अगर आप बारिक तार का यूज कर रहे हैं 35-36-34 नमबर ऑ एलिमोनियम्स कर रहा है तो आप ज्यादा ठाइट धागा ना मार अगर ज्यादा ठाइट थागा आप मारेंगेsome कहीं से तार खिचा हुआ मिला तो तूड जाएगा और फिर आप उसको ढूंडते रहोगे आपका सर में दर्द हो जाएगा फिर तो यह aluminum में यह problem बहुत ज़्यादा होती है मोटे तार हो तो बहुत अलग है लेकि पतले तार में बहुत ज़्यादा प्रेशानी होती है कई बार होता है कि हम rewind करके complete कर देते हैं उस समय ठीक दिखता है थोड़े देर बाद जो हमने चोड बनाये थे वही फिर ढिले हो जाते है उसको फिर दुबारा से लगाना पड़ता है कई बार तार तोड़ जाते हैं बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है aluminum की rewind में जी यहां दोस्तो aluminum की rewind बहुत ही धीरे धीरे करनी चाहिए और सावधानी से करनी चाहिए और जो जोड है वो थोड़े मजबूत बनाने की कोशिस करनी चाहिए और जो जोड़ों में जो तार आप लगाते हैं वो तार ऐसे थोड़े से खलके होने चाहिए नाजुक होने चाहिए अगर आप मोटे तार लगाओगे तो जोड़ जल्दी जल जाएंगे ये चीज़ आप ध्यायड रखें और Aluminium winding में आप Aluminium के ही connection करें Aluminium थार से ही connection करें जो आप wire लें वो Aluminium का ही ले जब आपके पास नहीं हो तो ही आप copper का use करें ठीक है अगर आप copper का use करना चाहते हैं Aluminium के साथ तो आप जोड बनाके उस पे थोड़ा पेश्ट लगाके उस पे सोल्डरिंग कर सकते हैं इरिन से तो उससे अच्छा रहता है कारबन वगेरा नहीं आता है जोड अच्छा टाइट होना चाहिए एलिमूनियम में खराबी देखी गई है कि हम फैन को चला देते हैं चलता है एक सीजन आगले सीजन हम जब चलाते हैं तो नहीं चलता है होता क्या है कि जोड होते हैं कार बना जाते हैं या मोटर के अंदर थोड़ी सी भी सील चली जाए तो तार ही गल जाते हैं जी हां दोस्तों ये चीज़ें देखी गई हैं तो आप जब भी अपने लिए रिवाइंड करो मोटर को अगर आप सीख रहे हो तो आप तो आप एलिमुनियम का ही यूज करें क्योंकि आपके वाइंडिंग जल भी सकती हैं ख्राब भी हो सकती हैै या कौयल छोटी भी बन सकती हैं कई कारण हो सकते हैं तो हैं ऐल्मुनियum काफी जस्ता आता है काफी ज्यादा ठीक है वेट में इसलिए बहुत ज़्यादा चड़ भी जाता है किलों बहुत ज़्यादा आजाता है तो डवल फायदा है नुकसान यह है कि इसको कोई लेता नहीं है फिर ठीक है अब कोपर का यूज आप करें जब अपनी गर की शारि निखा गये हैं है तो यहां पर चार तार हमारे निकल गये हैं दोस्तों में इसको चला के दिखा देतें आपको ठीक है तो यहां पर आपको केपेस्ट्र लगा लेना है तीन पॉइंट पंधरा थीक है 3..15 आपको लगा बना लेनाम और एक टार अर चिन ay स्टार्टेंग स्टार्टिंग कर लेकर कोमर बना लेना से निला और एक बार Genki मैंने लिया ऊओन का लीजना को को रॶ पमर बना लेना थो थार भाशते हैं दोन прест्र्टिं लगाना नहीं है रेड div ब्लाक हूं आप इसमें बोल्टेज देंगे वोल्टेज का एक तार में यह दे रहा हूं ठीक है 2880 से भी ज़्यादा आर्प्यम ये दे रहा है लगबग 3,000 की ठीक है और मैंने इसको ताकत भी इसकी टेस्ट की है मैंने इसको पकड़ने की कोशिस की देखे जाए कि इसकी ताकत क्या है देखिए देखिए मैंने फूल बीच रखा लेकिन देखिए रुक नहीं रहा है जब म फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजी दोस्तों सेर कीजी चैनल को सब्सक्राइब कीजी ठीक है जैंजै वारत